नमस्कार दोस्तों, teachersin में आपका स्वागत है। आज हम डिस्कस करेंगे delhi university. यहाँ अभी पीजी, MPhil और पीएचडी का एडमिशन अभी चल रहा है, तो इसके ऊपर मैंने दो वीडियो ऑलरेडी बना चुका हूँ। आज हम डिस्कस करेंगे सिर्फ DUET, इसका जो एंट्रेंस टेस्ट होगा, सिर्फ इसी एंट्रेंस टेस्ट के ऊपर हम डिस्कस करेंगे। इसका एग्जाम पैटर्न क्या रहेगा, सेंटर कहाँ कहाँ होगा, टाइमिंग क्या रहेगा, क्वेश्चन का टाइप क्या रहेगा, सिर्फ इसके बारे में हम आज डिस्कस करेंगे। तो चलिए चलते हैं और इसका ऑफिशियल वेबसाइट में, और वहाँ जाकर हम इसको डिटेल्स में डिस्कस करते हैं। तो ये आप देख सकते हो, ये है एनटीए का ऑफिशियल वेबसाइट। Delhi university का जो एंट्रेंस है इस साल एनटीए कंडक्ट कर रहा है, तो इसलिए हम एनटीए के साइट में है। यहाँ यहाँ देखिए सारे के सारे नोटिफिकेशन आपको यहाँ मिल जाएगा। मैं इसको थोड़ा सा जूम कर लेता हूँ, लेटेस्ट एनटीए। तो यहाँ हम जितने भी सारे जो नोटिफिकेशन है हम इसको थोड़ा देखेंगे। यहाँ आपको देखने के लिए मिलेगा, यहाँ देखिए मेंशन किया गया है 3 नंबर पे, आप यहाँ देख सकते हो DUET 2021। तो हम इसी के ऊपर क्लिक कर लेते हैं। तो ये है इसका नोटिफिकेशन, ठीक है। यहाँ देखिए मेंशन किया गया है पब्लिक नोटिस डेट 27 जुलाई 2021, start of registration process DUET 2021। तो ये डेट आप सबको शायद पता होगा, यहाँ मेंशन किया गया है। जो पोस्ट ग्रेजुएट जो प्रोग्राम है इसका डेट ऑलरेडी शुरू हो चुका है 26 जुलाई से, और इसका जो लास्ट डेट है अगस्त 21 है। ठीक इसी प्रकार MPhil PhD के लिए जो डेट है ये ऑलरेडी 26 जुलाई से शुरू हो चुका है, इसका जो लास्ट डेट है अगस्त 21 तारीख। अंडर ग्रेजुएट का अभी तक शुरू नहीं हुआ है, इसका शुरू होगा अगस्त 2 से। और इसका यदि डिटेल सिलेबस आप देखना चाहते हो पीजी के लिए, आप इस लिंक के ऊपर क्लिक करके आप यहाँ देख सकते हो। और MPhil PhD का यदि आप देखना चाहते हो तो इस लिंक के ऊपर आप क्लिक करके देख सकते हो। इसका एग्जाम कब होगा, देखिए ये बहुत इंपॉर्टेंट चीज़ यहाँ मेंशन किया गया है। यहाँ the date of DUET 2021 are 26 तारीख, 27 तारीख, 28, 29, 30 और 1 अक्टूबर। सितंबर 26, 27, 28, 29 और 30 को होगा और 1 अक्टूबर का इसका डेट है। आप चाहो तो इसका मीन्स स्नैपशॉट भी आप ले सकते हो। इस 6 डेट को आपका एंट्रेंस होगा, ठीक है। यहाँ इतना ही नोटिफाई किया गया है, बाकी सारे के सारे डिटेल्स जो है आपको मिल जाएगा जो इसका ब्रोचर में, ठीक है। बाकी आपका कुछ भी क्वेरी है, देखिए यहाँ यूजी, पीजी, MPhil, पीएचडी के लिए सेपरेट सेपरेट आपको इसका ईमेल आईडी मिल जाएगा, आप चाहो तो यहाँ से कॉन्टैक्ट कर सकते हो। तो हम अभी चलेंगे इसका जो सेपरेट सेपरेट जो ब्रोचर है वहाँ जाकर हम इसको डिटेल्स में डिस्कस करेंगे। तो यहाँ आप देख सकते हो यह है इसका दो ब्रोचर मैंने ओपन कर लिया है ऑलरेडी। ये फर्स्ट वाला ये जो ब्रोचर है ये है पीजी के लिए, और ये जो सेकंड ब्रोचर है ये है पीएचडी एंड MPhil के लिए। तो हम पहले पीजी वाले देख लेते हैं। यहाँ देखिए मेंशन किया गया Delhi university entrance test DUET 2021, यहाँ एनटीए के बारे में दिया गया है। बाकी देखिए यहाँ टेस्ट का सेंटर दिया गया है, कौन कौन से लोकेशन पर आपका एग्जाम होगा। आप चाहो तो इसका भी एक स्नैपशॉट आप ले सकते हो।
ठीक है, पहला जो सिटी है अहमदाबाद, गांधीनगर, देन अमृतसर, बैंगलोर, भोपाल, भुवनेश्वर, चंडीगढ़, मोहाली, चेन्नई, कटक, देहरादून, दिल्ली एनसीआर, गुवाहाटी, हैदराबाद, इम्फाल, जयपुर, जम्मू, कोलकाता, लखनऊ, मुंबई, नवी मुंबई, नागपुर, पटना, रायपुर, रांची, शिलोंग, शिमला, देन श्रीनगर, जम्मू कश्मीर, तिरुवनंतपुरम, वाराणसी। ये 27 जगह पे आपका एंट्रेंस टेस्ट होगा। तो आपको एंट्रेंस देने के लिए इस 27 जगह में किसी भी एक जगह पे आकर आपको ये एंट्रेंस देना पड़ेगा। तो आप एडमिशन करते वक्त आप इसको देख लेना कि फॉर्म फिलअप करते वक्त आपका नज़दीक वाला जगह कौन क्या है और इसी के हिसाब से आपको फॉर्म फिलअप करना पड़ेगा। यहाँ देखिए कुछ इंपॉर्टेंट चीज़ मेंशन किया गया है जो रेड कलर में आप यहाँ देख सकते हो। The examination city and centre once opted shall not be change. तो एक बार आपने ये आपका जो लोकेशन है आपने भर दिया, मतलब दोबारा आप इसको चेंज नहीं कर सकते। एक्चुअली ये पूरा फॉर्म में आप कहीं भी चेंज नहीं कर सकते। इसको आपको चेंज करने के लिए कहीं टाइम आपको नहीं मिलेगा, एक्स्ट्रा टाइम आपको नहीं मिलेगा कुछ एडिट करने के लिए, कुछ चेंज करना चाहते हो तो। इसलिए ये जो भी है इस वन टाइम है, सिर्फ यहाँ नहीं, आपका जो क्वालिफिकेशन है, आपका एक्सपीरियंस है, कुछ भी डॉक्यूमेंट है सबमिट करना है तो सिर्फ एक ही बार आपको मिलेगा चांस, दोबारा आपको यहाँ चांस नहीं मिलेगा। देन देखिए सेकंड में इसके नीचे थोड़ा सा मेंशन किया गया है, यदि कोई स्टूडेंट दो या तीन या चार प्रोग्राम में अप्लाई कर सकता है तो उसका मर्जी, वो कर सकता है, इसमें कुछ प्रॉब्लम नहीं है। आप चाहो तो मल्टीपल कोर्स में आप अप्लाई कर सकते हो, मगर ये डिपेंड करता है कि आपका एग्जाम कैसे होगा। यदि एक दिन में सारे के सारे एग्जाम हो जाएगा या एक ही टाइम में होगा तो इसके लिए यूनिवर्सिटी या एनटीए रिस्पॉन्सिबल नहीं है। ठीक है, यहाँ पूरा क्लियर करके यहाँ मेंशन किया गया है, मगर आप मल्टीपल कोर्स के लिए अप्लाई कर सकते हो। ठीक है, मगर एनटीए या यूनिवर्सिटी कोशिश करेगा कि आपका जो एंट्रेंस होगा ये अलग-अलग दिन पे हो या अलग-अलग टाइम पे हो, मगर इसके लिए यूनिवर्सिटी या एनटीए रिस्पॉन्सिबल नहीं है, ये चीज़ आप मेंशन किया गया है। बाकी यहाँ देख सकते हो स्कीम ऑफ एग्जामिनेशन, इसका जो एग्जाम होगा ये कंप्यूटर बेस्ड एग्जाम होगा, आपको कंप्यूटर के सामने बैठकर एग्जाम देना पड़ेगा। इसका जो टाइमिंग है ये दो घंटे का होगा। देन क्वेश्चन का जो टाइप है ये आपका मल्टीपल चॉइस क्वेश्चन होगा, डिस्क्रिप्टिव नहीं होगा, मल्टीपल चॉइस। ठीक है, और इसमें क्वेश्चंस आपका 50 या 100 क्वेश्चन हो सकता है, ये डिपेंड करता है सब्जेक्ट के ऊपर। ठीक है, 50 या 100 हो सकता है। और करेक्ट क्वेश्चन के लिए पर मार्क आपको चार मार्क करके मिलेगा। ठीक है, आपको चार ऑप्शन मिलेगा और एक मिस्टेक होने से आपका एक मार्क नेगेटिव मार्क होगा, मगर एक मार्क आपका कट जाएगा। ठीक है, और इसका जो मीडियम है ये सिर्फ इंग्लिश में है, लैंग्वेज का जो कोर्स है इसको छोड़कर आपका पूरा जो एग्जाम का जो मीडियम होगा ये इंग्लिश मीडियम में होगा। ठीक है, बाकी एडमिशन प्रोसेस आप सबको पता है, मैंने ऑलरेडी वीडियो बना चुका हूँ, आप चाहो तो यहाँ देख सकते हो। ठीक इसी प्रकार पीएचडी के लिए क्या है, पीएचडी के लिए देखिए यहाँ मेंशन किया गया है।
यहाँ देखिए स्कीम ऑफ एग्जामिनेशन, यहाँ भी पीएचडी और MPhil के लिए आपका जो एग्जाम होगा ये सीबीटी होगा, मीन्स कंप्यूटर बेस्ड टेस्ट होगा। ड्यूरेशन आपका जो है ये दो घंटे का होगा, सारे के सारे मल्टीपल चॉइस क्वेश्चन होगा। यहाँ आपको टोटल फिफ्टी क्वेश्चन मिलेगा। MPhil एंड पीएचडी वालों के लिए सिर्फ जो क्वेश्चन होगा सिर्फ फिफ्टी क्वेश्चन होगा। एंड मार्क पर क्वेश्चन आपका फोर, ठीक है, each correct response. Then negative marking आपका एक मार्क है। और यहाँ का भी जो क्वेश्चन होगा सिर्फ इंग्लिश में ही होगा, लैंग्वेज को छोड़कर बाकी सारे के सारे जो क्वेश्चन होगा ये इंग्लिश में ही होगा। और इनके लिए भी आप देख सकते हो सेंटर जो है वो सारे के सारे सेम है जो मैंने बताया अभी अभी। आप चाहो तो इसका भी एक स्नैपशॉट ले सकते हो। आपको जो भी इंपॉर्टेंट लग रहा है आप एक एक स्नैपशॉट ले लीजिए, आपके लिए हेल्पफुल रहेगा। देन यहाँ भी वही चीज़ मेंशन किया गया है, आपने एक बार अप्लाई कर दिया तो दोबारा आपको ऑप्शन नहीं मिलेगा, ठीक है, ये फर्स्ट चीज़। देन सेकंड में आप चाहो तो यहाँ मल्टीपल कोर्स के लिए भी आप यहाँ अप्लाई कर सकते हो, ठीक है, और आप चाहो तो एंट्रेंस भी दे सकते हो, मगर इसके लिए रिस्पॉन्सिबल नहीं है यूनिवर्सिटी या एनटीए। उन्होंने कोशिश करेंगे, वो सब कोशिश करेंगे कि आपका जो एग्जाम हो या सेपरेट सेपरेट हो, मगर आप चाहो तो मल्टीपल कोर्स में आप अप्लाई कर सकते हो और एग्जाम भी दे सकते हो, ठीक है। बाकी वही चीज़ यहाँ मेंशन किया गया है। बाकी सिलेबस जो है इसका देखिए, MPhil और पीएचडी का सिलेबस यहाँ मेंशन किया गया है। The syllabus for the entrance examination of each MPhil and PhD program is given on the respective department's website. तो आपको किसी भी पर्टिकुलर सब्जेक्ट का सिलेबस चाहिए तो आप उस डिपार्टमेंट में जाकर आप वहाँ इसको डाउनलोड करके आप देख सकते हो, ठीक है। बाकी यहाँ कुछ इन्फॉर्मेशन मेंशन किया गया है। और इंटरव्यू जैसे मैंने आपको बताया था, ऑलरेडी वीडियो बना चुका हूँ, सबको इंटरव्यू देना कंपलसरी है। आप नेट गेट जो भी नेशनल एंट्रेंस जो है वो आपने क्लियर किया है या नहीं किया है, या आप डीयूटी का एंट्रेंस दे रहे हो, सबके लिए ये मैंडेटरी है कि इंटरव्यू में बैठना पड़ेगा। बाकी ये डिटेल्स है, तो यही था इसका डिटेल्स। और जिन्होंने अभी तक मेरा जो पहला दो वीडियो नहीं देखा है, इसके ऊपर जो डिटेल्स वीडियो मैंने बनाया है, आप चाहो तो वहाँ जाकर भी इसका देख सकते हो। और इसका जो लिंक है मैं दे दूंगा डिस्क्रिप्शन में, वहाँ जाकर आप इसको भी डाउनलोड करके देख सकते हो। तो ये था डिटेल्स। और जिन्होंने अभी तक हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है, सब्सक्राइब कर लीजिए। फ्यूचर में जो भी नोटिफिकेशन आएगा आपको सबसे पहले मिल जाएगा। So thank you, all the best.